अस्सलाम वालेकुम viewers, welcome back to Uzma Rizwan kitchen. आज मैं बना रही हूँ बहुत ही टेस्टी और एक नए तरीके के साथ aloo ka paratha. बनाने में बहुत ही आसान है, वीडियो को लाइक लाजमी कीजिएगा। दो मीडियम साइज़ के आलू लिए हैं, इनको मैंने बॉईल कर लिया है। अब इनको ग्रेट कर लेंगे। आप हाथ से भी मैश कर सकते हैं। आलू ग्रेट हो गए हैं। अब इसमें स्पाइसेस ऐड करेंगे। नमक वन टीस्पून या फिर टेस्ट के मुताबिक, लाल मिर्च पाउडर वन टीस्पून, धनिया पाउडर वन टीस्पून, गरम मसाला पाउडर वन टीस्पून, तीन सब्ज़ मिर्चें बारीक कटी हुई, टू टेबल स्पून फ्रेश धनिया, टू टेबल स्पून पुदीना। मिक्स कर लेंगे। अब इसमें एक कप गंदम का आटा ऐड करेंगे, हाफ कप मैदा। आप चाहें तो सिर्फ गंदम का आटा भी ले सकते हैं या फिर सिर्फ मैदा। मिक्स कर लेंगे। अब इसमें थोड़ा-थोड़ा करके दूध ऐड करेंगे। जिस तरह नॉर्मल आटा गूंदते हैं सेम इसी तरह गूंदेंगे। मैंने एक कप मिल्क लिया है, इसमें से थोड़ा सा यूज़ होगा। ऊपर भी हल्का सा मिल्क लगाएंगे ताकि ड्राई ना हो। तकरीबन टू टेबल स्पून मिल्क यूज़ हुआ है। अब इसको पंद्रह मिनट के लिए फ्रिज में रख देंगे। पंद्रह मिनट बाद फ्रिज से निकाला है। हाथों को ड्राई आटा लगाकर इस तरह से पेड़ा कर लेंगे। बेलने से पहले थोड़ा सा आटा छिड़क लें क्योंकि आलू थोड़ा स्टिकी होते हैं। इस तरह बेलने में आसानी होगी। तवा गरम हो गया है, तवे पर डालेंगे। फ्लेम लो टू मीडियम रखेंगे। साइड चेंज करेंगे। ऑयल लगाएंगे। आप बटर या घी भी लगा सकते हैं। दूसरी साइड पर भी ऑयल लगाएंगे। दोनों साइड से अच्छी तरह से पका लेंगे। paratha रेडी है। आप इसे ऐसे भी खा सकते हैं, लेकिन अगर आपने इसको और टेस्टी बनाना है तो दोनों साइड पर थोड़ा-थोड़ा अंडा लगा लें। अंडे में मैंने एक चुटकी नमक, एक चुटकी लाल मिर्च, थोड़ा सा फ्रेश धनिया डालकर फेंट लिया था। अब हमने इसको ज़्यादा नहीं पकाना, paratha ऑलरेडी पक गया था। जितना ये बनाने में आसान है, खाने में कहीं ज़्यादा टेस्टी है। लाजमी ट्राई कीजिएगा और फीडबैक लाजमी दें कि आपको मेरी आज की रेसिपी कैसी लगी। दुआओं में याद रखिएगा। आपके कीमती वक्त का बहुत बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़।